नमस्कार आप सभी तर्शुकों का रिपोर्ट पोस्ट पर सागत है और बजट सहत्र का तीसरा दिन और एक बार फेट से बीजेपी जो है नियोजन नीती के मुद्धे को लेकर के सदन के बाहर बैठी वही है आपको पूरी तस्वीर हैं हम फिलाल यहां पर दिखा रहे हैं कि हम लोग इनसे सीधे बादशीत करेंगे और इनसे जानेंगे कि क्या कुछ इनका कहना है और हम लोग सीधे जुड़ते हैं इनका क्या कुछ कहना है लगतार अनन जी कली सर्वे रिपोर्ट जारी कर दिया गया है 73% स्टूडेंट ने का है कि 2016 से पहले वाली नियोजन नीती लागू क्या है दिखिए सरकार इसी परकार के अनरगल बिद्वा प्रलाप कर रही है सरकार बिदी समत तरीके से नियोजन नीती लागू करें और लोजवानों के हाथ में रोजगार देने का मार्क परसस्त करें क्या कुछ कहिए कि लगतार आप लोग अपनी आवाज बुल हम सरकार से मांग करते हैं कि युवाओं के हाथ में रोजगार दो और उनको दिखभ्रमित करना बंद करो रोज नए नए बहाना बनाना बंद करो यह हम सरकार से मांग करते हैं तीन साल में एक जन्म लिये हुए बच्चा भी दोड़ने लगता है यह सरकार सिर्फ और सिर्फ अपने कूर्शी बचाने के लिए युवाओं को दिखभ्रमित कर रहे हैं जारखन को धकेलने का काम कर रहे हैं जो लगतारा पूरी तस्वीरे देख रहे हैं यहापर किस तर है कि नियोजनीती जल से जल्द राज्य में आनी चाहिए और विदी सम्मत नियोजनीती लागुकरों की मांग कर रहे है जारकर में विरुसगारों के साथ जो वहवार किया जा रहा है उसको लेकर के लगतार आवाज जो है वो यहाँ पर बीजेपी के विधाये सदन के बाह सोले से पहले वाली नियोजनीती यहाँ पर लागुकर यहाँ पर रोजगार के सिलसला शुरू करने की मांग जो है वो यहाँ पर अभियती करते वे नजर आ रहे हैं और कल मैं तो पूर बाटक जो है कैबिनेट की वो रखी गई है तमाम तस्वीरे आपको हम लोग यहाँ कर दिखा रहे हैं तमाम पर भिजेपी के डेयाएं कर सदन के बाहर हंगामा करते हैं हम लोग और भी लोगों से बात करेंगे यहाँ पर किस तरीख से त तमाम चीज को देख रहे हैं और पूरी तस्वीरे हम इस वक्त आपको दिखा रहे हैं युवाओ का भविश कही ना कही आपर उसको लेकर के आवाज बुलंद करते वे नजर आ रहे हैं युवाओ का भविश जो है वो फिलहाल यहां पर मौझूद है और इसको लेकर के कई बाते सामने आ रहे हैं हम लोग सीरे अब इसको लेकर के चर्चा भी करेंगे और पूरी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं कि तमाम लोग यहाँ पर पहुँच चुके हैं और यहाँ पर पूरी तस्वीर यहाँ पर साफ तोर पर विदी सम्मत नियोजन नीती के मांग कर रहे हैं लगतार लोग जो यहां पर आवाज जो है वो नियोजन नीती को ले करके बुलंद करते वे नज़र आ रहे हैं और हम लोग यहां पर कमाम लोगों से भी बातचीत करें गये और यह आप देख सकते हैं यहाँ पर स्वास मंत्री बर्ना गुपता भी यहाँ पर मौझूद है और हम लोग कोशिश करेंगे उनसे भी जुड़ने की और तमाम चीजें इनसे बाद जानने की कोशिश करेंगे कि उनका क्या कहना है इस मामले को ले करके कि यहाँ पर लगतार सरकार विपक्ष हमलावर हो रही है इनके उपर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्वास मंत्री बर्ना गुपता भी मौझूद है हम लोग इनसे भी बातशीत करते हैं कि क्या कुछ इनका कहना है इस पूरे मामले को ले करके आप पूरी तस्वीरे देख रहे हैं आप स्व आरे कोई हमलावर नहीं है यह लोग बेसलेस हो गए हैं इनके पास मुद्दा भी हिन हो गए हैं इनके पास कोई मुद्दा नहीं बचा है इसलिए आप लोगो ने सर्वे रिपोर्ट भी जो है वो जारी कर दिया है उसको ले करके क्या कहिएगा क्योंकि 73% स्टूडेंट ज आने दीजे यह था उची समय में यह था उची जवाब दिये जाएगा किस विसे पर अरे बिल्कुल सरकार गंभीर है सरकार गंभीर है इसलिए तो मुद्दा विहीन हो गया भाजपा भाजपा के पास कोई मुद्दा है जूट मुद्द का खीसियानी भीली खंबा नोचे इनके पास कोई मुद्दा उद्दा बचे नहीं है सारे मुद्दे तो हम पूरा कर रहे हैं तो यह इनके पास मुद्दे हैं 50 रुपे गेस सलेंडर का दाम बढ़ गिया पूचिए डालबुमगर का एयरपोर्ट वाला मामला इतना दिन तक लोगों को भ्रम पैदा किया पर जो हमला हुआ है उस पर हमने सब पुकाया कि उसके कड़ी कारवाई हो और उसके काड़नों का भी जो है सामने लाए जाए कि कांगों से हमला किया है और हम कर पर कड़ी कारवाई होगी और सारे इंतिजाम हैं और हमारे डॉक्टर बड़े संब्यदन सील हैं और हम हमारे चिकिशों के साथ बैठ कर परामर्ज करके सारे बातों को सुझा लगा तो लगतार यहां पर पूरी तस्वीर हम आपको दिखा रहे थे जहां पर सत्ता पक्ष के मंत्री बड़ना गुपता ने कहा कि कल क्याबिनेट की बैठा किया उसमें जरूर इसको लेकर के नेन्डे जो है वह लिया जाएगा तमाम पूरी तस्वीर हम आपको यह आप दिखा देते और वहीं अगर बीजेपी की बात करें तो बीजेपी ने भी आपर नियोजन नीती को लेकर के अपनी आवाज बुलंद किया कि सरकार विधी संबत नियोजन नीती लेकर क्या है तब तक कि लिए रिपोटर पोस्ट के साथ मैं पूजा नमस्कार